किसान आंदोलन का आज सत्ताईसवां दिन है और किसान आंदोलन के चलते तीन कृषि कानूनों को रद्द करवाने की मांग को लेकर किसान किसी भी कीमत पर पीछे हटने को तैयार नहीं है। जहां एक तरफ किसान दिल्ली को घेरे हुए बैठे हैं, अब लोकल जो क्षेत्र है वहां पर भी धरने प्रदर्शन चालू हो गए। इस समय हम मकड़ौली टोल प्लाजा, Rohtak जिले में ये मकड़ौली टोल प्लाजा है, यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। ये जो रोड है ये Rohtak से पानीपत रोड जाता है, तो ये मकड़ौली टोल प्लाजा है। दूसरी तरफ इधर देखिए, किसानों ने यहाँ पर अपना धरना लगा दिया है और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि सांझा किसान मोर्चा सांझा किसान मोर्चा एम एस पी की गारंटी कानून के लिए अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल की शुरुआत हो चुकी है। बुजुर्ग बैठे हुए हैं, हुक्का उनके सामने रखा हुआ है और ये वो बुजुर्ग किसान हैं जो अपनी आने वाली पीढ़ियों के लिए इस आंदोलन में अपनी भागीदारी देने के लिए आए हैं। वहीं दूसरी तरफ आप देखें रागनियां भी चल रही हैं और इन लोगों को कोई दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो, तो उसको लेकर के यहाँ पर रागनियां चलाई जा रही हैं। किसान पीछे यहाँ पर कुर्सियों पर बैठे हुए हैं और ये किसान आसपास के गांवों से ट्रैक्टर ट्रॉलियों में भरकर यहाँ आए हैं और ऐसे ही आते रहते हैं। तो ये जो किसान हैं, देखिए हुक्के भी उनके साथ हैं और हर तरीके से ये इस आंदोलन में अपना समर्थन कर रहे हैं। अभी मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर जो भूख हड़ताल पर जो लो, लोग बैठे हैं उनसे बात करेंगे हम। ये यहाँ पर भूख हड़ताल पर बैठे हैं, अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल का निर्णय लिया गया है और उसके मद्देनज़र जो ये भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं उनसे बात करते हैं। क्या नाम है जी आपका?
जी मेरा नाम संजू डा, गांव मेरा चमारिया है।
अच्छा जी, तो आ, आप लोग भूख हड़ताल पर कब से बैठे हुए हैं?
जी हम भूख हड़ताल का आज आठवां दिन है। हम कंटिन्यू चाय और पानी में हैं। हम दो हैं, एक राजू है गांव मकड़ोली से मेरा बड़ा भाई, और मैं संजू गांव चमारिया से।
तो वैसे तो जो किसान यूनियन है जो दिल्ली को घेरे हुए बैठी हैं वो भी भूख हड़ताल के कार्यक्रम में जुटी हुई हैं, तो क्या उन्हीं लोगों के आदेश पर आप लोगों ने ये भूख हड़ताल शुरू की है?
जी बिल्कुल, उनके आदेश पर ही हमने ये भूख हड़ताल शुरू की है। उनका दिशा निर्देश हमें मिला था, ठीक है। वहाँ हम गए थे बैठने, लेकिन उन्होंने कहा आप अपने एरिया में जाके वहाँ जैसे Rohtak से और पानीपत तक कोई ना तो खाने की व्यवस्था है आने जाने के वालों के लिए। इस संदर्भ में हमने यहाँ साथ में भूख हड़ताल भी शुरू की है।
तो एक और साथी थे हमारे जो पिछले आठ दिन से भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं, तो ये भी ये भी बाकी वो अभी कहीं बात कर रहे हैं। एक बुजुर्ग हैं, वो भी आज भूख हड़ताल पर बैठे हैं एक इन लोगों का सहयोग करने के लिए। साहब, आपने भूख हड़ताल क्यों शुरू की है?
मैं देवराज नांदल हूँ।
मैंने इसलिए शुरू की है कि किसान अकेले न रहें। किसान का मुद्दा देश का मुद्दा मानता हूँ मैं, क्योंकि काले कानून है ये ये जमाखोरी ज़्यादा होगी तो गरीब ज़्यादा पिसेगा, उसमें किसान किसान नहीं बेबेसेदार है, चाहे कोई दुकानदार है छोटा, सबके लिए नुकसानदायक कानून है ये। इसलिए कानून वापस होने चाहिए और एम एस पी का कानून बनना चाहिए ताकि देश तरक्की करता रहे, आगे बढ़े। और ये जवान जो बैठे थे भूख हड़ताल पर आठवें दिन, इनके सहयोग के लिए, इनको आशीर्वाद देने के लिए विशेषकर मैं बैठने का फैसला लिया और एक दिन का उपवास मेरा है।
तो बुजुर्ग भी हैं, साथ में युवा भी हैं, आपने भी यहाँ पर भूख हड़ताल शुरू की है, आप क्या कहना चाहें?
आज Haryana प्रदेश ही नहीं बल्कि समस्त प्रदेश के किसान सभी, कोई दिल्ली कूच पर है, कोई सिंधु बॉर्डर पर मौजूद है, आज कोई अप अपने नज़दीकी स्थानों पर, कोई अनशन पर बैठा है। मेरी तो केंद्र सरकार से यही अपील है, जल्दी से जल्दी किसानों की समस्या समाधान करे। अन्नदाता ही एक ऐसा है जो एक सौ पैंतीस करोड़ देशवासियों का पेट भरता है और वो आज अपने पेट के लिए सड़कों पर मौजूद है, वो भी अनशन पर है। इसलिए केंद्र सरकार से यही अपील है, जल्दी से जल्दी किसानों की समस्या का समाधान करें।
तो हुड्डा जी, आप आठ दिन से बैठे हुए हो हड़ताल पे, लेकिन अभी तक इस मुद्दे का समाधान नहीं निकल पा रहा है, तो क्या कहना है?
देखो जी, इस समस्या का समाधान सरकार ने निकालना है, ठीक है। सरकार नहीं निकाली तो मेरा आपके चैनल के माध्यम से सभी को एक संदेश है, हमें सरकार को झुकाना है। सरकार तब झुकेगी जब उसकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर पड़ेगी। आर्थिक स्थिति कमज़ोर के लिए हर ये जन आंदोलन बन चुका, ना कि किसान आंदोलन है। जन आंदोलन में हर आदमी अपनी भागीदारी निभाए। उसमें जैसे बैंक से, बैंक में जिस किसी का एक पैसा हो या एक लाख रुपया या लाखों रुपए हो, वो सब अपने एक एक पैसा बैंक से निकलवा ले। हमें सरकार की कम जो नब्ज़ है ना, उस नब्ज़ को तोड़ना है। तो आपके चैनल के माध्यम से मेरा यही संदेश है।
आप आपने भी आज भूख हड़ताल शुरू करी है और क्या कहना है, क्योंकि अभी तक बातचीत का कोई सिलसिला सरकार का आगे भी नहीं बढ़ पाया है। हालांकि एक न्योता ज़रूर भेजा गया है जो किसान यूनियन है उनको।
देखो जी, आज तक जब भी मीटिंग हुई, छः सात मीटिंग हुई सरकार के साथ है, उसमें कोई खास निर्णय नहीं निकला है। सरकार अपने अड़ यल रवैये पर अड़ी हुई है और किसान तो एक साथ अड़ मांग कर रहा है। देखो जी, काले कानून हमारे ऊपर थोपोगे तो आने वाला टाइम ऐसा हो जाएगा, देश गुलाम हो जाएगा, दो आदमियों का दो आदमियों का गुलाम हो जाएगा, अडानी का और अंबानी का।
बाजन दो नहीं ना।
तो हम ये चाहते हैं तीनों के का, काले कानून वापस हो, तभी हम दिल्ली को चारों तरफ से छोड़ देंगे, ना इधर हम जी लगे रहेंगे।
तो भूख हड़ताल का ये इनका सिलसिला इसी तरीके से जारी रहेगा। कुछ बुजुर्ग लोग भी यहाँ पर हैं जो इस आंदोलन में समर्थन करने के लिए आए हैं और हम उनसे भी बात करेंगे। ताऊ, समाधान कुछ निकल नहीं रहा, कद तक बैठे रहोगे?
जब तक ये तीन काले कानून वापस नहीं लेगी सरकार, जब तक हम बैठे रहेंगे, चाहे कितने दिन भी हो जाओ, चाहे कई हजार साल लाग जाओ, क्योंकि ये किसान के खिलाफ हैं। किसान को बर्बाद करने के लिए ही जो है ये तीन काले काले कानून लाया है और कारपोरेट घरानों को बढ़ावा दे बढ़ावा दे रही है सरकार। पंद्रह कारपोरेट ऐसे हैं, एक बटा तीन भाग पैसा हिंदुस्तान का है और एक बटा तीन भाग पैसा एक करोड़ लोगों के पास है और एक सौ चौबीस करोड़ लोगों के पास एक बटा तीन भाग पैसा है। छब्बीस करोड़ लोग हिंदुस्तान में ऐसे रहते हैं जिनके पास मकान भी नहीं है। चालीस करोड़ लोग हिंदुस्तान में ऐसे रहते हैं जो रोज़ाना कमाते हैं और रोज़ाना खाते हैं। हिंदुस्तान की बहुत बहुत गरीब देश है हिंदुस्तान, लेकिन कार कारपोरेट को बढ़ावा दे रहा है। दूसरा दूसरे देशों में जाने से अट्ठाईस करोड़ रुपया लगता है एक बार जाने से सरकार का, तो ये एक सौ दस बार गया है ये दूसरे देशों में। मोदी पैसे को बर्बाद कर रहा है। हमारे अगर इस पैसे को यहाँ हिंदुस्तान के गरीब लोगों में बांट दिया जाए तो <laughs> गरीब लोग अन्न खा सकता है। अन्न खाने में भी असमर्थ है हिंदुस्तान का गरीब मजदूर।
तो आ, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि किसानों को ये कानून समझ में नहीं आया, इसलिए आप लोग इसमें दिक्कत मान रहे हो।
कौन हम हमने नहीं कर दे।
तो आ, ये कुछ बुजुर्ग लोग हैं, ये भी इस आंदोलन को समर्थन देने के लिए यहाँ पर पहुँचे हैं और ये यहाँ पर बैठे हुए हैं और इनका यही कहना है कि ये जो कानून है, ये जो कानून है उन कानूनों को लेकर के ये बिल्कुल अड़िग हैं अपनी बातों को लेकर। तो कद तक बैठे रहोगे?
इधर लोग चाहे कई साल हो जाओ, हम उठा थोड़े हैं,
हमने चाहे दो साल हो जाओ, कई दो साल हो जाओ, हम नहीं उठे इतने हमारा पूरा काम नहीं इतना हटाएंगे नहीं। और मार मरना तैयार भी।
मर जाए एक, एक दिन मरना है इधर,
हाँ, मरना एक दिन घर भी है, उड़े ही मरना है, मरना सारे गए है।
बस
क्या दिक्कत है? क्या दिक्कत के?
दिक्कत हमारी ला रहा है, हमारी रोजी में लात मारना ला रहा है, और इससे फालतू क्या होगा?
सारी ये दिक्कत है।
ये हमारे गलना काटना ला रहा है, इससे फालतू और क्या होगा? हैं, मंडी खोन ला रहा और क्या मैं खोन ला रहा, हमारी धरती खोन ला रहा, इससे फालतू और हम कराएंगे अड़े मर जाएंगे।
ये कह रहा ने किसी ने ना करे।
अच्छे कहता मार जाए राज ने ना, हम मर जाए। तोड़ फोड़ी कौड़ी है राज के लिया भाई जमा।
तो गुस्से में हैं बुजुर्ग और इनका यही कहना है कि बिल्कुल वो अंतिम सांस तक इस लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार हैं। ये यहाँ पे देखें कि रागनियों का भी शुरू कर दिया गया है कार्यक्रम, और क्योंकि लोग बैठे हैं तो बैठे बैठे बोर ना हो और इस आंदोलन में अपनी सहभागिता देते रहें, तो ये रागनियों का कार्यक्रम भी शुरू कर दिया गया है। आप देखें कि किस तरीके से मनोरंजन की भी व्यवस्था है, हर तरीके से हर व्यवस्था, खाने पीने की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था, हर तरीके से जो लोग आंदोलन में शिरकत करने के लिए आ रहे हैं वो लोग भी उनके खाने पीने की पूरी व्यवस्था की गई है, बाकायदा लंगर चलाया जा रहा है। और यहाँ देखें कि किस तरीके से यहाँ पर मनोरंजन की भी पूरी व्यवस्था की गई है ताकि आराम से लोग यहाँ पर बैठ के इस आंदोलन में शिरकत करते रहें। मैं आपको पीछे लेकर चलना चाहूँगा, जो किसान इस आंदोलन में शिरकत करने के लिए आए हैं, ये देखिए ये लोग बैठे हुए हैं अपना कुर्सियों पर बैठ करके, जहाँ एक तरफ रागनियों का आनंद ले रहे हैं, वहीं इन तीन कृषि का तीन जो कानून हैं उनके खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। तो ये कहा जा सकता है कि हर तरीके से इन तीन कृषि कानूनों के खिलाफ एकजुट होकर किसान सड़कों पर पहुंच चुका है। जहां किसान संगठन दिल्ली को घेरे हुए हैं, वहीं जो आसपास के गांव के लोग हैं उन्होंने भी अपने धरने प्रदर्शन शुरू कर दिए हैं। कैमरामैन विक्रम के साथ मैं दीपक भारद्वाज, पंजाब केसरी टीवी, Rohtak.